Certified ethical hacker का वर्जन 13 मार्केट में आ चुका है। तो जिस किसी को भी Certified Ethical Hacker जो कि eccouncil का एक beginner level cyber security ethical hacking certification है, जिस किसी को भी सर्टिफिकेशन करना है और उसको इसके बारे में इन डिटेल वीडियो चाहिए थी, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए जहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कि ये सर्टिफिकेशन क्या है, कहाँ से आप कर सकते हैं, कैसे आप इसमें प्रैक्टिस कर सकते हैं, कौन कौन से क्वेश्चन आते हैं, किस किस तरह का एग्जाम होता है और पूरा कंप्लीट डिटेल इस वीडियो आपको देखने के लिए मिलने वाला है। इन द लास्ट मैं आपको बताऊंगा कि ये सर्टिफिकेशन आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, यानी कि मार्केट में सर्टिफिकेशन करना वर्थ है आज की डेट में नहीं है। मेरा नाम है राहुल कुमार और आप देख रहे हैं Cyberwings Security. स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना किसी देरी के। रिसेंटली eccouncil ने अपना वर्जन 13 सर्टिफिकेशन लॉन्च किया है। सो, क्या डिफरेंसेस हैं इस सर्टिफिकेशन में वर्जन 12 के अगर हम कंपेयर करेंगे तो तो सबसे पहले अगर हम इसके ओवरव्यू की बात करते हैं ethical hacking penetration testing की, तो बेसिकली cybersecurity में अगर आपको जाना है तो एक आपको बिगिनर लेवल सर्टिफिकेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है अगर आपके पास कोई प्रायर एक्सपीरियंस नहीं है तो। तो यहाँ पे बहुत सारे सर्टिफिकेशन होते हैं, जैसे कि eccouncil का ceh है, आपके पास EGPT है, इसके अलावा कॉमशिया के security प्लस है, पेंटेस्ट प्लस है, कई तरह के सर्टिफिकेशन आते हैं। लेकिन अगर आप eccouncil का ceh certification करना चाह रहे हैं और अगर आपको इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो ये video basically specifically CEH के बारे में ही होने वाली है, बाकी सर्टिफिकेशन के बारे में इस वीडियो में बात नहीं करूँगा। तो basically ethical hacking penetration testing में अगर आपको करियर बनाना है तो ये सर्टिफिकेशन उसके लिए किया जाता है। अगर मैं इसके की टॉपिक्स कवर करने की बात करता हूँ कि वर्जन 13 जो है कौन से की टॉपिक्स कवर करता है, तो यहाँ पे आपका network security, web application security, cryptography and social engineering, ये मेन टॉपिक्स हैं जो कि इसके अंदर कवर होते हैं। इसके अलावा यहाँ पे सबसे बड़ा चेंजेस जो हुआ है वर्जन 13 में वो है यहाँ पे इसने एआई यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा है। तो eccouncil ऐसा दावा कर रही है कि ये पहली ऐसी कंपनी है और जो पहला ऐसा सर्टिफिकेशन में जो कि एआई को इंट्रोड्यूस करा है। तो यहाँ पे कर क्या रहे हैं, यहाँ पे जितने भी इनके पॉपुलर मॉड्यूल्स हैं जो कि टॉप 20 इनके मॉड्यूल्स रहते थे, इंट्रोडक्शन से लेके आपका वेब एप्लीकेशन penetration testing और उसके अलावा कई तरह मॉडल जो कि मैं अभी थोड़ी देर में देखने वाले हैं, उन सभी में इन्होंने यहाँ पे एआई को भी इंट्रोड्यूस करा है। यहाँ पे आपके पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से किस तरीके से आप ethical hacking और cybersecurity में अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, टूल्स की आप मदद ले सकते हैं। और वहाँ पे इन्होंने एआई को इंट्रोड्यूस करा है जहाँ पे आप एआई का इस्तेमाल करके इंफॉर्मेशन गैदरिंग का जो फेज़ होता है वो आप कर सकते हो। इसके अलावा रिकॉनेसेंस, स्कैनिंग, एनुमरेशन, इसके अलावा जो हमारे पास अटैक के फेज़ होते हैं, कैसे अटैक को मेंटेन करा जाता है, प्रिवेंट करा जाता है, कैसे वहाँ पे हम प्रिविलेज को एस्केलेट कर सकते हैं, वो सभी तरह की चीज़ें यहाँ पे इन्होंने एआई को भी यहाँ पे इंट्रोड्यूस करके आपको दिखाया है किस तरीके से आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से ये सारी चीज़ें परफॉर्म कर सकते हैं without doing any manual coding और मैनुअल टेक्निक्स की मदद से आप डायरेक्टली एआई की मदद से वो सारे भी टास्क जो है परफॉर्म कर सकते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने एआई को इंट्रोड्यूस करके सब चीज़ें यहाँ पे इंट्रोड्यूस करी हैं। तो फिलहाल मैं अगर बात करता हूँ कि क्या एलिजिबिलिटी रहती है तो सी एच को देने के लिए यहाँ पे आपके पास ऐसा कोई स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी नहीं है कि आपके पास इतना एक्सपीरियंस होना चाहिए। हाँ, अगर आप eccouncil के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देखोगे, जो कि आपको थोड़ी देर में दिखाने वाला हूँ, जहाँ पे आपको बताऊँगा कि कौन कौन से टॉपिक्स वहाँ पे कवर होंगे, तो वहाँ पे अगर आप देखोगे तो वहाँ पे आपको देखेगा कि आपके पास एक से दो साल का आईटी में एक्सपीरियंस होना चाहिए ये सर्टिफिकेशन देने के लिए। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप अभी फ्रेशर हो, बिगनर हो, आपको एक बिगनर लेवल सर्टिफिकेशन चाहिए तो आप ये वाला सर्टिफिकेशन कर सकते हो। लेकिन मेरी रिकमेंडेशन क्या है सर्टिफिकेशन को लेके, वीडियो के एंड में आपको बताऊंगा कि ये सर्टिफिकेशन आपको करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर आप कोई सर्टिफिकेशन करना चाहते हैं तो आपके पास किसी भी तरह के जॉब एक्सपीरियंस की नीड आपको यहाँ पे नहीं है। लेकिन हाँ, आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए, एक आपके पास फाउंडेशनल नॉलेज होनी चाहिए, नेटवर्किंग की एक नॉलेज अगर आपके पास है, cybersecurity की बेसिक नॉलेज आपके पास है, इसके अलावा अगर आपके पास security के कॉन्सेप्ट सारे आपके क्लियर हैं तो हाँ, आप ये सर्टिफिकेशन के लिए जो प्रीरिक्विजिट है वो यही है, आपके बेसिक cybersecurity की नॉलेज है, बेसिक आपके पास नेटवर्किंग की नॉलेज है, आपको पता है ओएस कैसे काम करते हैं, टी सी पी कैसे काम करता है, इन सब चीज़ की आपको बेसिक नॉलेज है, तो हाँ, आप इस सर्टिफिकेशन के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। एक्सपीरियंस की आपको किसी भी तरह की ज़रूरत नहीं है अगर आपको सर्टिफिकेशन करना है तो। अब हम बात करते हैं इसके एग्जाम स्ट्रक्चर के बारे में। तो एग्जाम स्ट्रक्चर की बात करते हैं, यहाँ पे दो तरह के आपके एग्जाम होते हैं। पहला है ceh प्रैक्टिकल और दूसरा है ceh जो एम सी क्यू बेस्ड होता है, इसको हम ए एन एस आई बोलते हैं, जो, जो कि नॉर्मल ceh exam होता है। अब अगर हम पहले जो नॉर्मल ceh का एग्ज़ाम होता है जहाँ पे आपके पास एम सी क्यू क्वेश्चंस आते हैं, तो यहाँ पे आपके पास अराउंड 120 क्वेश्चंस आपको देखने के लिए मिलते हैं, जहाँ पे आपको एटलीस्ट 70% तो आपको वहाँ पे स्कोर करना पड़ता है। 120 क्वेश्चन में से अगर आपने 70% क्वेश्चन सही किए तो ये एग्ज़ाम आप क्वालिफाई करते हो। तो जो फॉर्मेट होता है मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होता है और चार घंटे का आपको वहाँ पे टाइम मिलता है और लैंग्वेज इसकी इंग्लिश होती है। इसके अलावा अगर मैं इसके सेकंड जो इसका एग्ज़ाम होता है वो है प्रैक्टिकल। तो आपके पास ऑप्शन होते हैं, या तो आप एमसीक्यू बेस वाला एग्ज़ाम दे सकते हो या फिर आप प्रैक्टिकल बेस्ड जो एग्ज़ाम होता है वो दे सकते हो। प्रैक्टिकल का जो एग्ज़ाम होता है वहाँ पे आपके पास ट्वेंटी क्वेश्चन आते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन में से आपको एटलीस्ट फोर्टीन से फिफ्टीन क्वेश्चन जो हैं वो आपको सही करने होते हैं, तभी वो प्रैक्टिकल जो एग्ज़ाम है वो आप क्लियर कर सकते हो। मेरे रिकमेंडेशन अगर आप मानोगे कि ceh का जो एम सी क्यू बेस्ड जो प्रैक्टिकल बेस है कौन से में फ़ायदा है, कौन सा आपको करना चाहिए, तो मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप करना ही चाहते हो ceh का सर्टिफिकेशन तो आप ceh का प्रैक्टिकल सर्टिफिकेशन कर सकते हो। वहाँ पे आपको ज़्यादा हैंड्स ऑन नॉलेज भी देखने को मिलता है और आपको पता चलेगा कि हम किस तरीके से काम एक्चुअल में करते हैं। अगर आप कहीं पे जूनियर पेनिट्रेशन टेस्टर लगते हो तो वहाँ पे एटलीस्ट आपके पास एक आइडिया होगा किस तरीके से आप जो जूनियर पेन टेस्टिंग का जो रोल होता है, जो penetration testing हम करते हैं वो किस तरीके से करी जाती है। इसके अलावा अगर मैं टाइम ड्यूरेशन की बात करता हूँ ceh प्रैक्टिकल exam के, तो यहाँ पे जैसे कि आपके पास चार घंटे मिलते हैं, तो ceh प्रैक्टिकल में आपके पास छः घंटे का एग्जाम होता है, जिसमें आपके पास सेवेंटी परसेंट आपको स्कोर करना होता है और उसी वक्त ऑन द स्पॉट आपको रिजल्ट मिल जाता है। रिजल्ट के लिए आपको वेट करने की जरूरत नहीं पड़ती, जैसे ही आप एग्जाम को सबमिट करोगे तो वहीं पर आपको रिजल्ट भी देखने के लिए मिल जाता है।
चलिए मैं आपको इसके एक वेबसाइट पर लेके जाता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ पे आपके पास कौन कौन से टॉपिक्स इस सर्टिफिकेशन में आपको देखने को मिलते हैं, कौन कौन से मॉडल्स आप वहाँ पे पढ़ोगे और क्या वहाँ से आप सीख सकते हो। तो हम आ गए यहाँ पे eccouncil की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे हमें certified ethical hacker version 13 का जो एक पूरा पेज है वो यहाँ पे मिल रहा है। अब यहाँ पे आपको summary, careers, course info, why us और एफ ए क्यू देखने को मिल जाते हैं। फिलहाल हम चलते हैं डायरेक्ट कोर्स इन्फो पे, जहाँ पे हमें कोर्स की इन्फॉर्मेशन चाहिए कि क्या क्या यहाँ पे रहता है। अब यहाँ पे आप देखोगे इनके पूरे पेज पे यहाँ पे इन्होंने पावर्ड बाय ए आई यहाँ पे लगाया है, क्योंकि जैसे कि उन्होंने बताया यहाँ पे इन्होंने ए आई का इस्तेमाल करना बताया किस तरीके से आप ए आई का यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। कोर्स आउटलाइन पे चलते हैं और यहाँ पे आपको दिखेगा इनका पूरा कोर्स आउटलाइन, जहाँ पे मॉड्यूल सभी सेम है जो कि प्रीवियस वर्जन में थे, लेकिन इन्होंने इसके अंदर एआई टूल्स को इंट्रोड्यूस करा है, जिसकी हेल्प से आप ethical hacking, penetration testing जैसे काम ईजिली कर सकते हो। तो पहला मॉड्यूल आता है इंट्रोडक्शन टू ethical hacking, जहाँ पे ऑब्वियस आपको यहाँ पे ethical hacking के इंट्रोडक्शन के बारे में बताया जाएगा, ethical hacking क्या होता है, cybersecurity क्या होता है, इसके बेसिक इंट्रोडक्शन आपको यहाँ पे क्लियर करा जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपके फर्दर मॉड्यूल्स आते हैं जैसे कि footprinting and reconnaissance, footprinting and reconnaissance, scanning and networks and enumeration. ये तीनों ही फेज आपके इन्फॉर्मेशन गैदरिंग के फेज होते हैं, जहाँ पे आप ये पता लगाते हो कि किस तरीके से टारगेट की इन्फॉर्मेशन हम गैदर करें ताकि हम उसको आगे जाकर अटैक परफॉर्म कर सकें। तो ये तीनों ही जो फेज़ है वो इन्फॉर्मेशन गैदरिंग के फेज़ है। नेक्स्ट हमारे पास आता है वर्नरेबिलिटी एनालिसिस। वर्नरेबिलिटी एनालिसिस का जो फेज़ होता है ये आपके किस तरीके से जो भी आपका नेटवर्क है, आपका कोई भी आपका वेब एप्लीकेशन टेस्टिंग कर अगर आप कर रहे हो तो वहाँ पे आप वर्नरेबिलिटी कैसे ढूंढे, वीकनेस कैसे ढूंढते हैं, वो आप वर्नरेबिलिटी एनालिसिस में फोकस करते हो। इसके अलावा यहाँ पे आपका साथ है सिस्टम हैकिंग। देन यहाँ से जो मॉडल सिक्स वाला फेज़ है यहाँ से आपका स्टार्ट होता है किस तरीके से आप सिस्टम में एक्सेस लेते हो। सो वह यहाँ पे module six, then malware threat, sniffing, social engineering, then यहाँ पे सभी वो मॉड्यूल्स हैं अलग अलग तरीके, किस तरीके से आप जो है एक ethical hacking परफॉर्म करते हो, सारी चीज़ें आपके पास वो आ जाती है। देन लास्ट आपके पास है IoT and OT hacking, then cloud computing, then cryptography. तो ये पूरे इन टोटल ट्वेंटी मॉड्यूल्स आपको देखने मिलते हैं सी एच के वर्जन थर्टीन में। Like previous C H version twelve में भी ट्वेंटी ही मॉड्यूल्स थे, लेकिन उसमें नए टूल्स नहीं थे, नई चीज़ें नहीं थी, तो यहाँ पे इन्होंने बस वो इंट्रोड्यूस करा है, ज़्यादा कुछ अलग नहीं है, लेकिन बस इसमें ए आई इन्होंने इंट्रोड्यूस किया। इसके अलावा एग्जाम डिटेल्स मैं आपको बता चुका हूँ और किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है चलिए मैं वो आपको बताता हूँ। So preparation strategies and study resources. तो प्रिपरेशन के लिए यहाँ पे आपके पास बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स आपके पास जो कि फ्री में आपको इनकी वीडियोस दे रहे हैं। आप चाहें तो फ्री में यहाँ पे इनकी ट्रेनिंग यहाँ पे ले सकते हो यूट्यूब पे। इसके अलावा अगर आप मीडियम के ब्लॉग्स देखोगे या फिर अगर आप गिटहब पे जाओगे तो वहाँ पे बहुत सारे आपके पास लिंक मिलते हैं जो कि प्रिपरेशन के लिए हेल्प करते हैं। या फिर आप LinkedIn पे देखोगे तो LinkedIn पे भी आपको बहुत सारे फ्री रिसोर्सेज मिलते हैं जहां से आप इसकी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपको इन फ्री रिसोर्सेज पे नहीं जाना जहाँ पे अलग अलग चीज़ें हैं, आपको पूरा एक कोर्स चाहिए, तो मैं एक फ्री कोर्स भी आपको रिकमेंड करता हूँ जो कि eccouncil का ही कोर्स है, ethical hacking एसेंशियल। अब मैं वो आपको रिकमेंड करता हूँ, इस कोर्स को स्टार्ट करने से पहले वो वाला कोर्स ज़रूर करिए, वो कम्प्लीटली फ्री है, आपको किसी भी तरह का वहाँ पे पे नहीं करना है। कोर्स का नाम है ethical hacking एसेंशियल, इसके बारे में मैंने पहले भी बात करा है, आप वो वाला कोर्स जाके कर सकते हो।
देन आपके पास यहाँ पे मल्टीपल वेबसाइट्स हैं जो कि मैंने एक पहले एक वीडियो बनाई थी, तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, जहाँ पे मैंने आपको बताया था किस तरीके से आपके पास फ्री रिसोर्सेज हैं और वहाँ से आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हो। तो ये इसकी प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी होती है। और देखिए, अगर आपको एमसीक्यू बेस अगर आप कर रहे हो तो एमसीक्यू बेस में आपको देखो पढ़ना पड़ेगा थोड़ा ज़्यादा, क्योंकि वहाँ पे आपके पास कोई ऐसा प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखने के लिए नहीं मिलेंगे, सारे एमसीक्यू बेस हैं। तो वहाँ पे आपको डेफिनेशन समझनी पड़ेगी और पूरा कॉन्सेप्ट को समझना पड़ेगा, फेजेस को समझना पड़ेगा, तभी जाके आप एमसीक्यू के सही आंसर आप वहाँ पे चेक कर सकते हो। इसके अलावा अगर आप प्रैक्टिकल पे जाते हो तो प्रैक्टिकल के लिए आपको जितने भी यहाँ पे ट्वेंटी मॉडल्स हैं, आपको इनके टूल्स रन करने आने चाहिए कि कौन कौन से टूल्स हैं, कैसे वो काम करते हैं, कैसे वल्नरेबिलिटीज़ को फाइंड आउट करते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और इसका भी जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, वो रिसोर्सेज का, तो वहाँ पे आप जाके भी इसको चेकआउट कर सकते हो। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट बात है इस सर्टिफिकेशन की, वो ये है कि हर तीन साल में ये सर्टिफिकेशन एक्सपायर होता है, यानी कि हर तीन साल में आपको रिन्यू कराना पड़ेगा। रिन्यू कराने के लिए आपको वहाँ पे कुछ फीस देनी पड़ती है, तो वो आपको रिन्यू कराना पड़ेगा। एक तो तरीका वो है, या फिर अगर आप eccouncil का तीन साल के अंदर ही कोई दूसरा सर्टिफिकेशन कर लेते हो, जैसे कि आपने एक सर्टिफिकेशन करा ceh और दूसरा आपने कर लिया chfi तीन साल के अंदर ही अंदर, तो जो ceh आपका सर्टिफिकेशन होगा वो ऑटोमेटिकली रिन्यू हो जाएगा। तो ये एक यहाँ पे एक प्लस पॉइंट आपके पास देखने के लिए मिलता है। लेकिन यहाँ पे एक और होता है कि यहाँ पे आपको एक कंटिन्यूइंग एजुकेशन फ़ीस देनी पड़ती है। तो ये मुझे eccouncil की अच्छी नहीं लगी, क्योंकि अगर आप सर्टिफिकेशन कर रहे हो, आप उसको रीसर्टिफाई भी करवा रहे हो, लेकिन उसके बाद भी आपको एक कंटिन्यूइंग फ़ीस देनी पड़ रही है एटी डॉलर्स की, तो वो थोड़ी सी जस्टिफाई यहाँ पे मुझे नहीं लगती है। तो इसके अलावा आपने सर्टिफिकेशन को मेंटेन कर लिया, आपने यहाँ पे अपने सर्टिफिकेशन को आपने रीसर्टिफाई भी आपने कर लिया, तो आपके पास अब ऑप्शन बनता है अपना प्रोफेशनल नेटवर्क को बिल्ड करने का और स्ट्रॉन्ग करने का। जितना बड़ा आपका प्रोफेशनल नेटवर्क होगा उतना ज़्यादा आपके पास चांसेस हैं जॉब लेने के लिए। करियर अपॉर्चुनिटीज़ की हम बात करते हैं और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि क्या आपको ceh का सर्टिफिकेशन करना चाहिए, नहीं करना चाहिए अगर आप बिगिनर हैं तो। देखिए, वर्जन 12 तक तो मैं किसी को रिकमेंड इतना ज़्यादा नहीं कर रहा था कि हाँ अगर आपको पास बेसिक नॉलेज भी है cybersecurity का, आपने काम भी किया है, तो मैं रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ कि आप ये वर्जन 13 का सर्टिफिकेशन आपको करना चाहिए। लेकिन हाँ, अगर आप बिल्कुल ही बिगिनर हैं, आप बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं और आपको नहीं पता cybersecurity क्या होती है, क्या चीज़ें होती हैं, तो मैं एक मस्ट रिकमेंड करूँगा कि इसकी आप ट्रेनिंग तो ज़रूर ले लीजिए। कि कोई भी एक इंस्टीट्यूट से आप ट्रेनिंग ले सकते हो, बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं, लेकिन हाँ उसके आप पहले पूरा आप चेक चेक कर लीजिए, रिव्यूज़ चेक कर लीजिए, जो इंस्टीट्यूट से पास हो चुके हैं उनसे आप पूछ लीजिए कि ये इंस्टीट्यूट कैसा है, कैसे यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है। तो ये एक मस्ट रिकमेंड आपको करता हूँ कि ट्रेनिंग तो आपको शॉर्ट शॉर्ट लेनी ही चाहिए वर्जन 13 की, और जो eccouncil का जो सर्टिफिकेशन होते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो फाउंडेशनल नॉलेज है वो बहुत ज़बरदस्त यहाँ पे देते हैं, आपको कंप्लीट नॉलेज दे दी जाती है पूरे cybersecurity की। लेकिन अगर मैं सर्टिफिकेशन की बात करता हूँ कि सर्टिफिकेशन आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए, तो वो आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि मैं इतना ज़्यादा फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मैं इतना ज़्यादा रिकमेंड भी नहीं करूँगा सर्टिफिकेशन के लिए। लेकिन आप वर्जन 13 में हो सकता है कुछ नया एडवांसमेंट इन उनको अलग से लेके आए, तो अगर जिसने वर्जन 13 किया हो अभी, आप उनसे बात कर सकते हो, क्योंकि मैंने तो वर्जन 13 नहीं किया है। बट इसके अलावा मैं ट्रेनिंग तो रिकमेंड करूँगा ही, आपको ये ट्रेनिंग करनी चाहिए अगर आप बिगनर हो।
सर्टिफिकेशन मैं फोर्स नहीं करूँगा, लेकिन ट्रेनिंग तो मस्ट रिकमेंड है, आपको करनी ही चाहिए, क्योंकि इससे आपको कंप्लीट नॉलेज मिल जाती है cybersecurity की, ethical hacking की और सभी तरह के अलग अलग कॉन्सेप्ट के cybersecurity के अंदर आते हैं। करियर एडवांसमेंट में भी हेल्प करता है। अगर आप बाहर जॉब करते हो तो वहाँ पे सी एच एक रिकमेंड सर्टिफिकेशन होता है कि अगर सी एच करा है तो चांसेस आपके ज़्यादा हो जाते हैं जॉब के लिए। ये मैं अब्रॉड की बात कर रहा हूँ, इंडिया की नहीं, क्योंकि इंडिया में तो आजकल मोस्ट ऑफ द कंपनी जो है ओ एस सी पी प्रीफर कर रही है। लास्ट अगर मैं इसमें कॉस्टिंग की बात करता हूँ तो डिपेंड करता है कौन से इंस्टीट्यूट से कर रहे हो। कॉस्टिंग वेरी करता है twenty five thousand to thirty thousand आप वहाँ पे पे कर सकते हो। डिपेंड करता है अगर आपको ट्रेनिंग भी दे रहे हैं, अगर आपको ट्रेनिंग भी दे रहे हो, सर्टिफिकेशन भी दे रहे हैं, तो ये कॉस्ट इंक्रीज हो सकती है। बाकी सिर्फ अगर सर्टिफिकेशन आप करना चाहते हो तो वहाँ पे twenty five to thirty thousand के बीच में आपको सर्टिफिकेशन हो जाता है। इसके ऊपर या इसके नीचे भी हो सकता है। तो ये एक एवरेज प्राइस मैंने आपको बताया कि कितना होता है। तो ये था पूरा सी एस सर्टिफिकेशन के बारे में कंप्लीट वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.